नमस्ते, मैं ईश्वरी उर्वशा एक बार फिर से स्वागत कर रही हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल Natures Gardening में। और आज हम जो है coleus के प्लांट के बारे में बात करेंगे और कुछ ऐसी बातें हैं जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। जैसे कि आप जो ये देख रहे हैं coleus का प्लांट, एक ही प्लांट से दो कलर कैसे होते हैं, क्या हम पॉट यूज़ करें, कैसे जगह पे रखें, ये सारी चीज़ों की जानकारी आज हम इसी वीडियो में लेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए अगर मेरे चैनल पे नए हैं, और शेयर करिए, लाइक करिए। तो चलिए अपना वीडियो शुरू करते हैं। ये जो आप देख रहे हैं coleus का मेरा जो गार्डन छोटा सा मैंने बनाया है, कैसे मैंने इतना सारा coleus का प्लांट बनाया है, कैसे मैंने लंबा इतना रो बना लिया है। और वेरीगेंट प्लांट की बात कर रही थी, जैसे कि आपको ये दिख रहा है मेरा ग्रीन वाला coleus जो आप देख रहे हो सामने, ये देखिए। वैरायटी तो बहुत सारी होती है, लेकिन ये जो आप देख रहे हैं इस पत्ते का जो ये देखिए सैडेड जैसे वेरीगेट पत्ते निकले हैं, और ये मेरा पहले वाला था, इसमें बिल्कुल भी कुछ नहीं है, बिल्कुल प्लेन इसका पत्ता है। और इसी प्लांट से मैंने कटिंग से इस प्लांट को लगाया था। उसके बाद देखिए अगर आपके भी coleus के प्लांट में इसी तरीके से अगर आपको दिखता है, अलग सा कुछ दिखाई देता है डिफरेंस, तो उसी समय उस जो ब्रांच को है आप काट लीजिए। उस ब्रांच को अगर आप काट लेते हैं उसके बाद उसका एक नया वेरीगेटेड प्लांट तैयार हो जाता है। ये देखिए इस तरीके से ये जो प्लांट है ये दूसरा प्लांट बन जाएगा हमारा। ग्रीन में ही देखेंगे तो आप इसमें वाइट शेडेड है और जो बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। तो इसी तरीके से मैंने ये कि जो प्लांट था मेरा ये ग्रीन वाला उसको मैंने तैयार किया। तो अगर आपको भी अपने coleus के प्लांट में ऐसे डिफरेंस दिखाई देते हैं तो उसी समय आप ये करिए। और एक मेरा यह है देखिए पिंक कलर का, इसको भी मैंने एक ही प्लांट से ये वाला और उसके साइड में जो मेरा coleus का प्लांट है ये, इसके कलर देखिए और इसके कलर देखिए, दोनों में बहुत ही डिफरेंस है और इसके डिज़ाइन अलग है। मैंने इसी प्लांट से कटिंग से ही इसको लगाया है, लेकिन इसमें और इसमें बहुत ही अंतर है। तो इसको भी आप क्या कर सकते हैं, कटिंग उसका ले लीजिए, उस तुरंत उसी समय आप उसका ब्रांच कट करिए और उसको अलग से लगा दीजिए। इस तरीके से आप देखेंगे कि आपके पास वेरीगेटेड प्लांट की जो खूबसूरती है वो तैयार होना शुरू हो जाएगा। तो इसी तरीके से मैंने इसको अपने जो coleus के प्लांट है लगाए हैं और मुझे लगता है ये सारी चीज़ें जहाँ तक मुझे समझ में आता है, हो सकता है जो हम फर्टिलाइज़र यूज़ करते हैं या कंपोस्ट यूज़ करते हैं, लिक्विड फर्टिलाइज़र मैं ज़्यादातर यूज़ करती हूँ मेरे coleus plant पे। और इसी कारण हो सकता है या सनलाइट का भी कुछ प्रभाव होता है जो हमारे प्लांट्स में बहुत डिफरेंस लाते हैं। जहाँ अगर हम छाँव में रखेंगे तो उसके कलर अलग हो जाते हैं, अगर हम धूप में रखते हैं तो उसका कलर अलग हो जाता है। तो यही सारी चीज़ें हैं जो हमें हमारे प्लांट्स को ध्यान देना है और अच्छे से इसको रखना है। और अभी जो है समय मार्च अप्रैल का बहुत ही अच्छा समय है, आप इसको कटिंग से ग्रो कर सकते हैं और अपने गार्डन को बहुत ही खूबसूरत coleus Plant से सजा सकते हैं। जैसे रंग बिरंगे मेरे coleus, मेरे पास कम से कम होगा दस पंद्रह वैरायटी मेरे पास coleus की है। तो ये सारी जो प्लांट है मैंने कैसे बनाए हैं, छोटे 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 कटिंग्स मैं जहाँ होता है मैं इसकी कटिंग करते रहती हूँ। जब भी लगता है इसको कट कर देना चाहिए, कट करके मैं इसको कभी फेंकती नहीं हूँ, मैं इसको लगा के रख देती हूँ। तो इस तरीके से है जो मेरा coleus का जो प्लांट है, ये सारे मेरे इतने सारे तैयार हो गए। अभी भी मैं छोटा-छोटा जो कट्स है लगा के रख ही रही हूँ। और सब बोलते हैं कि coleus का प्लांट जो है ख़त्म हो जाता है, मर जाता है, टिकता नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर आप coleus को अच्छे से ध्यान देंगे तो आपके पास ये सालों साल चलने वाला है, क्योंकि एक प्लांट से आप देखेंगे डबल डबल प्लांट आप बना सकते हैं। इतनी सारी coleus की वेराइटी आती है, कहीं से भी अगर आपको मिल जाए छोटा सा इसका ब्रांच एक टुकड़ा, तो भी आप उससे उसको ग्रो कर सकते हैं। जैसा कि आप ये देख रहे हैं मेरा ये प्लेन में कत्थे कलर का है, लेकिन इसमें भी अगर आप अभी देखेंगे तो ये देखिए इसका जो कलर है बहुत ही खूबसूरत है, इसके जो बॉर्डर है बहुत ही यूनिक है, इतनी खूबसूरती है। और अगर आपके coleus का प्लांट ऐसे ही देखिए, जैसे कि ये बहुत बड़ा हो गया है मेरा coleus का प्लांट, तो उसको काटते छांटते रहिए ताकि आप एक से दो, दो से चार ऐसे करते रहिए, इसको कटिंग करते रहिए। और ये जो आप मेरा देख रहे हैं, ये देखिए ये प्लेन कत्थे कलर का है जो बहुत ही सुंदर सा लग रहा था, लेकिन अभी इसमें भी वेरिगेंट होने शुरू हो गए हैं। ये देखिए इसके नीचे जो है, मैं आपको दिखाती हूँ अगर दिखेगा तो, ये देखिए इसके नीचे जो है पिंक कलर की जो लाइनिंग सी बन रही है, तो इसको भी मैं कट कर लूँगी, अभी मैं देखी नहीं थी। ये देखिए ये सारी जो चीज़ें हैं ये धूप के कारण होता है और फर्टिलाइज़र के कारण होता है। मुझे ऐसा लगता है कि हम जो फर्टिलाइज़र इसमें ऐड करते हैं, हो सकता है इस, इसके चलते ये इसमें बहुत सुंदर सुंदर वेरिगेंट इसमें आ जाते हैं। ये देखिए कितने सुंदर सा इसमें कत्थे में इसमें सैडेड आ गया है। तो इसको इस ब्रांच को भी मैं अलग से कट कर लूँगी और एक अलग प्लांट मेरे पास और तैयार हो जाएगा। तो यही सब मैं करते रहती हूँ, जब भी कुछ मुझे अलग दिखाई देता है मैं उसको कट कर लेती हूँ और अपने प्लांट को डबल कर लेती हूँ और अलग कलर का मेरे पास और प्लांट हो जाता है। अगर सेम मदर प्लांट से जैसा लिया है वैसी कलर आ जाए तो भी दिक्कत नहीं, लेकिन अगर वेरिगेंट में बन जाए तो अपने पास एक और दूसरा प्लांट बन जाता है। और अगर मैं देखूँ इसमें फर्टिलाइज़र की बात करें तो इसमें फर्टिलाइज़र आपको कुछ नहीं, मैं तो लिक्विड फर्टिलाइज़र ही ज़्यादातर ऐड करती हूँ। और अगर आप इसमें केमिकल युक्त एनपीके भी आता है, अगर एनपीके की एक एक चुटकी भी अगर पानी में घोल के अगर इसमें डाल देते हैं तो आपकी जो coleus का प्लांट है उसमें भी शाइनिंग आ जाती है। और इस तरीके से अगर आपका coleus का प्लांट बढ़ जाता है तो आप उसको, जैसे कि मैंने बताया, उसको कटिंग करते रहिए और बनाते रहिए अपने coleus के ढेरों प्लांट और खूबसूरत सा आपका गार्डन का रो बन जाता है। और मैंने ऐसे ही छोटे छोटे कटिंग से बहुत सारे, ये देखिए बहुत ही सारे मैंने coleus के प्लांट बना के रखे हैं, क्योंकि अभी गर्मियाँ आ गई हैं और सारे जो कलरफुल जो हमारे फ्लावर थे सब ख़त्म हो जाते हैं। इस समय में ये जो हमारा coleus का प्लांट है यही हमारे गार्डन को खूबसूरत बनाता है। तो देखिए मैंने कैसे एक एक चीज़ छोटा छोटा इसके कलर अलग अलग कलर इसमें आते रहते हैं। प्लांट वही रहता है लेकिन इसके कलर डिफरेंट डिफरेंट लुक में आते रहते हैं। और जैसा कि मैंने आपको पॉट के बारे में बताया कि सब बोलते हैं गर्मियों में प्लास्टिक का पॉट यूज़ नहीं करना चाहिए, लेकिन मुझे जहाँ तक लगता है कि जो हमारे प्लास्टिक का पॉट है coleus के लिए बेस्ट होता है। बेस्ट होता है coleus के लिए। क्यों? क्योंकि जो coleus का प्लांट है गर्मियों में अगर हम मिट्टी के पॉट में इसको रखते हैं, दो टाइम पानी देते हैं, फिर भी जो उसका लीव्स है वो रूखे सूखे से हो जाते हैं, पानी वो पूरा सोख लेता है। तो प्लास्टिक का पॉट अगर एक टाइम भी पानी देते हैं आप तो coleus हमारा हरा भरा और खिला खिला रहता है। तो इस तरीके से आप कहीं भी रहें coleus के लिए आप देखेंगे कि प्लास्टिक का पॉट ही यूज़ करें। और मार्च अप्रैल ये जो है कटिंग के लिए बेस्ट महीना है, आप इससे अभी coleus का प्लांट ग्रो कर सकते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने छोटे-छोटे से ग्रो बैग में पूरे कटिंग कुछ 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 सब लगा के रखे हुए हैं और इसी तरीके से मैं अपने coleus का प्लांट बढ़ाते रहती हूँ। आप देखेंगे कि धूप में इसके जो कलर होते हैं, पत्ते होते हैं, अलग-अलग वैरायटी के निकल आते हैं। तो कंपोस्ट की बात करूँ तो आप इसमें वर्मी कंपोस्ट दीजिए, वर्मी कंपोस्ट या लीफ कंपोस्ट, लिक्विड फर्टिलाइज़र आप ऐड कर सकते हैं। लिक्विड फर्टिलाइज़र में मैं तो सब्जियों का छिलका, प्याज का छिलका सब एक साथ एक बाल्टी में डाल के रख देती हूँ। जब वो दो तीन दिन का हो जाता है तब मैं उसको पूरा मिक्स करके छान कर सारे पौधों में उसमें और पानी ऐड करके डालती हूँ, जिससे मेरे पौधे हैं बहुत अच्छे से रहते हैं। आप भी अगर ऐसा करना चाहें तो बिल्कुल करिए और अच्छे से अपने प्लांट्स को रखिए और बहुत ही हेल्दी आपके प्लांट्स रहेंगे, चलेंगे। और मैंने बहुत सारे ऐसे ही प्लांट्स बना के रखे हैं दोस्तों। आप लोगों को मेरा जो वीडियो है कैसे लगता है, ये जो मेरी मेहनत है थोड़ी बहुत, अगर आप लोगों के कुछ काम आए तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। तो इसी आशा के साथ मैं हमेशा वीडियो बनाती हूँ कि आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगे, पसंद आए। अगर आप लोगों को कोई चीज़ है जो अच्छी नहीं लगती तो प्लीज़ आप लोग मुझे कमेंट कर सकते हैं, बोल सकते हैं कि आप कुछ और ऐड करिए कि जिससे आपका वीडियो है या हमको अच्छा लगे, तो मुझे खुशी होगी। जो भी है आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, बता सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप हमेशा मुझे कुछ भी चीज़ हो आप पूछ सकते हैं। जितनी जानकारी मेरे पास है कोशिश करूँगी मैं आप सभी को देने की, और अच्छे से आप लोगों के गार्डन को आप लोग मेंटेन रखिए। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद मेरा वीडियो पूरा देखने के लिए। तब तक के लिए धन्यवाद आप लोगों का।